मेश राशी व्रिशब राशी हल्दी डालकर स्नान करने से पारिवारिक जीवन अच्छा होगा मिथुन राशी आज का दिन अच्छा रहेगा कार्यक्षेत्र में आर्थिक लाब के योग रहेंगे किसी महत्वपून कार्यकी सार्थक्ता के लिए प्रहतनशिल होगा कठिन परिश्म से रचनात्मक योजनाओं को सार्थक करने में सफल रहेंगे कोई नया काम शुरू करने के लिए दिन अच्छा है पुराना आर्थ का धन भी मिल सकता है परिवार के साथ समय बिताएं मानसिक सुख और शांती मिलेगी खान पान का ध्यान रखना होगा उपाए अच्छे स्वास्थे के लिए हरी जवार का दान करे या गाई को खिलाएं कार्ख राशी आज का दिन मिला जुला रहेगा कारोबार में अर्चने आएंगी और कारियों में सफलता कम मिलेगी संतान संबंदी दायत्मों के प्रती मन चिंतित होगा भविश्य के प्रती नकारात्मक विचार उत्सा हमें कमीला सकते हैं कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं या निवेश की योजना बना रहे हैं तो उसे टाले अन्यथा नुकसान हो सकता है धर्मध्यान और परिवार के साथ समय बिताएं, सेहत का ख्याल रखें उपाए, बेहन, बेटी वं मौसी का सम्मान करने से आर्थिक स्थिती अच्छी होती है सिंग राशी, आज का दिन सामान्य रहेगा किसी कार्य को सिधा करने के लिए आज ज्यादा मिहनत करनी पड़ेगी कारुबार में आर्थिक लाब तो रहेगा, लेकिन अनावश्यक खर्च अदिक होने से आर्थिक स्थिती सामान्य रहेगी मन में किसी प्रकार की शंका न पाले, गलतियों को स्वीकार कर सगे संबंदियों के बीच अपने रिष्टों को सुधारे किसी पुराने मित्रिया रिष्टेदार से मुलाकात होने पर खुशी मिलेगी उपाई, अच्छी आर्थिक स्थिती के लिए दही या शेह दिया फिर दोनों का प्रयोग वदान करें कन्या राशी, आज का दिन मिला जुला रहेगा, कारोबार सामान्य रहेगा अनावश्यक खर्च बने से आर्थिक स्थिती कमजोर हो सकती है नकारात्मक विचारों को त्याग अपनी क्षमताओं का पूरा उपयोग करें भविश्य को लेकर योजनाएं बना सकते हैं नए काम की शुरुआत कर रहे हैं, तो दूसरी को सलाह न लें अपनों से धोखा मिल सकता है रोजगार और शिक्षा के क्षेत्र में कोई शुब समाचार मिल सकता है उपाय, किसी भिखारी व अपन्ग व्यक्ती को खाना खिलाने से हेलता अच्छी रहेगी तुला राशी, आज का दिन शुब फलदाई रहेगा कार्यक्षेत्र में आर्थिक लाब मिलने के योग रहेंगे परिश्रम से सभी कार्यों में सफलता मिलेगी और स्रिजनात्मक विचारों का भरपूर लाब उठाएंगे स्वाबिमानी स्वभाव लोगप्रियता दिलाने में सहायक होगा बेरोजगार को रोजगार के अफसर और नौकरी में तरक्की मिलने के आसार रहेंगे शारीरेक और मानसिक रूप से थकान का अनुभव करेंगे सेहत का ख्याल रखें उपाए हनुमान जी पर सिंदूर का चोला चरवाने से स्वास्थय अच्छा रहेगा व्रिश्चिक राशी आज का दिन शुब रहेगा कारोबार विस्तार की योजना बना सकते हैं कार्यक शेत्र में कठिन परिश्रम से अपने काम को नई पहचान दिलाएंगे व्यवसाय में नए निवेश का अफसर मिलेगा करीबियों से पुराने गिले शिक्वे दूर होंगे पुरानी बाते भूलकर वर्तमान के साथ समझोता करें छोटी छोटी बातों को लेकर परिवार में तनाव की स्थिती पैदाना होने दें परिवार के साथ समय बिताएंगे सेहत का ख्याल रखें उपाय, स्त्रियों का आदर सम्मान करना वह उनकी भावनाओं को ठेसना पहुंचाने से फैमिली लाइफ अच्छी रहती है धनूराशी, आज का दिन अच्छा रहेगा कारोबार में आकस्मिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे हालां की कुछ अर्चने आ सकती हैं, लेकिन कठिन परिश्रम से कारियों में सफलता मिलेगी परिस्तितियों के हिसाब से अपने आपको धालने की कोशिश करें परिवार के साथ समय बिताएंगे तो संबंध भी मधुर होंगे पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है, यात्रा को टालें, सेहत अच्छी रहेगी उपाय, भायों को समय समय पर लाल कपड़े गिफ्ट में दे, इससे पारिवारिक जीवन अच्छा चलेगा मकर राशी, आज का दिन मिला जुला रहेगा, व्यापार धंधा अच्छा चलेगा, कार्यक शेत्र में कुछ नई योजनाओं को सार्थक करेंगे व्यक्तिगत संबंध परिवार में विवाद का कारण बन सकते हैं, कोर्ट में कोई पुराना लंबित मामला चल रहा है तो वह सुलच सकता है अनावश्यक खर्चे पर नियंत्रन रखना होगा, परिवार में कला हो सकती है, खान पान का ध्यान रखें और क्रोध पर नियंत्रन रखें उपाए, सफेद संग मरमर की बनी कोई भी वस्तू अपने प्रेमी प्रेमिका को गिफ्ट करने से लव लाइफ बहतर होगी कुम्भ राशी, आज का दिन सामान्य रहेगा, शिक्षा और रोजगार के क्षेत्र में कोई अच्छी खबर मिल सकती है बेरोजगारों को रोजगार के अफसर मिलने के आसार है विद्यार्थियों के लिए समय अच्छा रहेगा और उन्हें परिश्रम के सकारात्मक परिनाम मिलेंगे धार्मिक कार्यों में भाग ले सकते हैं कारुबार मध्यम रहेगा, परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा और घर में माहौल अच्छा रहेगा, सेहत को लेकर सतर्क रहें, उपाय, फल्दार पौदे लगाना पारिवारिक जीवन के लिए बहुत शुब है, मीन राशी, आज का दिन अच्छा रहेगा, कार्या क्षेत्र में लाग मिलेगा, कारोबार में नए निवेश के अफसर खुलेंगे, नौकरी में स्थान परिवर्तन हो सकता है, दामपत्य जीवन खुशार रहेगा, सेहत का ध्यान रखें, उपाय, किसी भी मंगल कार्य विवाहादी में रंग में भंग डालना, सीधे ही शुक्र को कमज करता है, इसलिए अच्छी आर्थिक स्थिती के लिए ऐसे कार्यों से बचें.